Hello everyone, this is Roshan भैया। अभी मुझे बहुत सारे बच्चों के ये कमेंट्स आ रहे थे कि सर क्या Cbse सबको पास करती है? तो इस वीडियो में अभी मैं आप लोग को यही बताने वाला हूँ कि Cbse सबको पास करती है या नहीं करती है, और अगर करती है तो किस कंडीशन पे Cbse पास करती है और कब नहीं करेगी, कब आप fail करोगे, ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि जो Cbse का जो टक्कर चलता है ना, वो आईसीएसई बोर्ड के साथ चलता है। एंड आपको ये पता होना चाहिए कि आईसीएसई बोर्ड का हर साल 99% रिजल्ट रहता है। इनफैक्ट कोविड के टाइम में पूरा 100% रिजल्ट हो गया था। आप आईसीएसई बोर्ड का इधर प्रीवियस ईयर्स का रिजल्ट निकाल के देख लो, आप देखोगे कि आईसीएसई हर साल लगभग 99% रिजल्ट वो निकालती ही निकालती है। मतलब आईसीएसई बोर्ड वाले fail नहीं होते हैं, ना के बराबर। कोई एग्जामिनेशन छोड़ता है तभी वो fail होता है, अदरवाइज नहीं होता है। जबकि Cbse का आपको मैं बता रहा हूँ, Cbse में कुछ बच्चे fail होते हैं। अब कब होते हैं, कैसे होते हैं, ये भी आपको मैं बताऊंगा। तो इसको जानने के लिए, कंडीशन जानने के लिए आपको थोड़ा सा पहले जाना पड़ेगा। इधर 2-3 सालों में जो Cbse ने एग्जामिनेशन लिए हैं, इधर जो रिजल्ट निकाली है Cbse ने, इसके बारे में आपको मैं थोड़ा सा बता दूं, आपको खुद ये समझ में आ जाएगा कि Cbse fail करती है या फिर नहीं करती है, या फिर जिन बच्चों को फुल मार्क्स लाना रहता है, जिनको टॉप करना रहता है, उनके अगर मार्क्स कहीं कट रहे होते हैं तो उनको टॉप किया जाता है या नहीं किया जाता है, सब चीज़ों के बारे में आपको बताऊंगा। अगर हम 2023 के रिजल्ट का बात करें, पिछले साल जो परीक्षा हुई थी, क्यों उसके पहले मैं क्यों नहीं बात कर रहा हूँ, क्योंकि उसके पहले जो परीक्षा हुई थी ना, तो उसमें 100% रिजल्ट निकाली गई थी, क्योंकि एग्जामिनेशन हुआ ही नहीं था, एग्जामिनेशन ही कैंसिल कर दिया गया था कोविड के वजह से। तो पूरा 100% रिजल्ट निकला था। जो स्टूडेंट्स एग्जामिनेशन छोड़ा था या छोड़ा छोड़ा मतलब एग्जामिनेशन नहीं, जो इंटरनल असेसमेंट छोड़ा था वही fail हुआ था, एग्जामिनेशन तो वही नहीं था, तो एग्जामिनेशन कैसे छोड़ेगा। इंटरनल असेसमेंट की जो परीक्षा नहीं दिए थे तो वैसे बच्चों को बस 2022 में fail किया गया था। बाकी इसके बाद 2023 को जब रिजल्ट निकाली गई तो आईसीएसई बोर्ड भाई अपना तो रिजल्ट बहुत ही अच्छा निकाल दिया, लेकिन Cbse वालों का जो रिजल्ट रहा वो बहुत ज़्यादा ख़राब रहा। आप बिलीव नहीं करोगे, जहां आईसीएसई बोर्ड का रिजल्ट 98 पॉइंट समथिंग था, वहीं Cbse बोर्ड का जो रिजल्ट रहा था ना, वो क्लास टेंथ वालों का 94% था एंड क्लास ट्वेल्थ वालों का 91 या 92% था। तो बहुत सारे बच्चे उस समय fail हुए थे। एंड fail होने का रीज़न ये था कि उससे पहले जो एग्जामिनेशंस हुई थी, तो उससे पहले जो एग्जामिनेशंस कैंसिल हुई थी, सॉरी एग्जामिनेशन जो कैंसिल हुई थी कोविड के वजह से, तो उस वजह से बहुत सारे बच्चों को Cbse ने fail कर दिया था। लेकिन जैसे ही रिजल्ट निकाला गया तो बहुत सारे बच्चों की तरफ से या पेरेंट्स की तरफ से ना Cbse को बहुत ज़्यादा सुनना पड़ा। एंड उसी समय जो Cbse के एग्ज़ाम कंट्रोलर होते हैं या चेयरपर्सन्स होते हैं या फिर Cbse के जो बड़े बड़े अधिकारी वगैरह होते हैं, तो उन्होंने इस बात को माना कि हाँ Cbse की रिज़ल्ट ख़राब रही है, इस चीज़ को हम एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन हम इन फ्यूचर में कोशिश करेंगे कि अपने रिज़ल्ट को हम सुधार सकें। तो डेफिनेटली इस बात की तो गारंटी है कि इस बार की जो रिजल्ट रहेगी वो पिछले साल के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छा रहेगा। रिजल्ट इस बार बहुत ही बढ़िया निकलने वाला है।
एंड एक बड़ा रीज़न इलेक्शन भी है, इलेक्शन की वजह से भी रिजल्ट अच्छा निकलेगा। एंड आप इस चीज़ को भी नोटिस कर रहे होगे कि क्वेश्चन पेपर आपका काफ़ी ईजी ईजी भी आ रहा है, क्वेश्चन ईजी आ रहा है ना, इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि हो सकता है देखो आप नहीं अगर पढ़ते होंगे तो मैं भी आपको लग सकता है कि नहीं मेरे लिए आसान नहीं था, लेकिन अगर आपने एक महीना दो महीना भी सही से पढ़ा होगा ना तो ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं कि आप केवल एक महीने दो महीने पढ़ के भी इसमें आप फुल नंबर ला सकते हो। ऐसे क्वेश्चन पूछा पूछ रही है Cbse. तो कहीं ना कहीं कहीं Cbse भी चाह रही है कि बच्चे नंबर ऑब्टेंड करें। एंड इसके बावजूद भी अगर कोई बच्चा नहीं लिख पाता है, कोई बच्चा अगर नहीं लिख पा रहा है, गलत आंसर लिख के आ रहा है, तो यहाँ पर भी Cbse की पूरी कोशिश रहती है कि उन बच्चों को वो पास करे। तो पिछला साल का जो मैं आपको इधर रिजल्ट के बारे में बताया, तो पिछले साल का तो रिजल्ट ख़राब रहा, उससे पहले हंड्रेड परसेंट रहा। तो पिछले साल ख़राब होने की वजह से Cbse को पहले से ही इस चीज़ का रियलाइजेशन है, हमने ख़राब करी है पिछले साल, तो इस वजह से आईसीएसई को देखते हुए, क्योंकि आईसीएसई का रिजल्ट अच्छा रहा, तो आईसीएसई को देखते हुए डेफिनेटली इस बार Cbse अपने रिजल्ट को सुधारेगी एंड ज़्यादातर बच्चे पास होंगे। एंड fail किस कंडीशन के पे होंगे इसको अच्छे से समझ लो। अगर आपने की अभी भी कुछ परीक्षाएँ हैं तो उन परीक्षाओं में इस इन गलतियों को मत दोहराना, मत करना, ठीक है। हो सक जो हो गया सो हो गया, लेकिन आगे जो परीक्षाएं हैं इनके लिए इन इन चीज़ों को थोड़ा ध्यान रखो। पहली चीज़ तो ये, अपने आंसर शीट का फ्रंट पेज सही से भरो, गलती मत करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरी बात ये कि Cbse कोई भी क्वेश्चन दे, कोई क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं आएगा तो उस क्वेश्चन को खाली मत छोड़ो, कॉपी में लिख कर आओ, जो आता है लिख कर आओ, नहीं आएगा तो क्वेश्चन को ही मतलब किसी अलग तरीके से बना के लिखो। क्वेश्चन पे जो जो भी क्वेश्चन है उस टॉपिक से रिलेटेड अगर लिख पाते हो तो लिख कर आओ। मतलब मुझे नहीं पता कैसे लिखना है, कुछ भी लिखना है, बट आपको लिख कर आनी है। उस कंडीशन पे आपको कभी भी Cbse fail नहीं कर सकती है, ठीक है। तो ये जो आपका क्वेश्चन है ना कि Cbse क्या सबको पास करती है, तो नहीं, पास सबको नहीं करती है, कुछ बच्चे fail हो ही जाते हैं। एंड fail होने का रीज़न बस यही होता है, या तो कोई स्टूडेंट्स ब्लैंक कॉपी छोड़ के आ रहा है, या तो आंसर शीट का फ्रंट पेज भरने में गलती कर रहा है, या तो फिर वो अब्सेंट हो जा रहा है एग्जामिनेशंस में। तो ये बस दो तीन कारण ही हैं। अगर ये दो तीन कारण अगर आप नहीं करते हो ना, ये दो तीन चीज़ें नहीं करते हो, तो फिर आप पास हो, आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। ट्वेल्थ वाले भी बच्चे ज़्यादा ज़्यादा टेंशन मत लेना कि सर मुझे तो एटी में ट्वेंटी थ्री लाना है, टेंथ वालों को तो मज़ा है, वो लोग तो पंद्रह नंबर ला के भी पास कर जाएंगे। हमारी क्या है, हम हमें तो एटी में ट्वेंटी थ्री लाना कंपलसरी है। लेकिन जान लो कि क्लास ट्वेल्थ की जो copy checking होती है वो टेंथ वालों से कहीं ज़्यादा ईजी की जाती है, कहीं ज़्यादा। आपको नंबर मिल जाते हैं। आप अगर कुछ भी लिखते हो ना, आप गलत भी लिख कर आते हो ट्वेल्थ वाले खास करके, तो आपको नंबर दिया जाता है। ट्वेल्थ वाले बच्चे, इनफैक्ट ट्वेल्थ वाले बच्चों को ना ग्रेस मार्किंग भी मिलता है। अगर आप ब्लैंक भी छोड़कर आते हो ना, तो वहाँ पर भी कभी कभी ट्वेल्थ वालों को पास करने के लिए ना ग्रेस मार्किंग देके पास करवा दिया जाता है। क्यों? ताकि इनका इन फ्यूचर जो है, फ्यूचर जो है इनका बर्बाद नहीं हो। एंड दूसरा कि इनकी कंपार्टमेंट अगर एक में लग जाती है तब तो ठीक है, दो में लग जाती है तो फिर और ये कंपार्ट की भाई परीक्षा नहीं दे सकते हैं। तो ये भी कुछ रीजन्स है जिसकी वजह से ट्वेल्थ वालों को ज़्यादा fail नहीं किया जाता है, फिर भी हो ही जाता है।
फिर भी यार अगर आप कॉपी पूरी तरह से ब्लैंक छोड़ोगे, अगर आप पंद्रह नंबर का भी दस नंबर का भी नहीं लिख सकोगे तो फिर आ, क्या कर सकती है Cbse? Cbse तो आपको पास करना चाहती है ना। तो बस कॉपी को भर के आओ, मैं इतना ही कहूँगा। जितने भी सब्जेक्ट बचे हुए हैं या फिर हो चुके हैं, तो उम्मीद करता हूँ होऊंगा होऊंगा कि अगर आपके सब्जेक्ट हो भी गए होंगे तो अगर आपने भर के आया हुआ होगा तो आपको मार्क्स मिलेगा, copy checking ईजी होगी एंड आपको पास किया जाएगा। टेंशन मतलब अच्छे नंबर भी मिलेंगे। इनफैक्ट जो बच्चे टॉप करना चाहते हैं, जो ज़्यादा नंबर लाना चाहते हैं, उनको भी अच्छा मार्क्स दिया जाएगा, क्योंकि Cbse खुद चाहती है। खास करके Cbse ना उनको सपोर्ट करती है जो Topper वाले बच्चे होते हैं। अगर उनका एक दो मार्क्स कटता भी है ना तो कहती है नहीं इसको नंबर दो और इसको टॉप कराओ। तो Cbse में पढ़ने वाला बच्चा हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स भी ऑब्टेन करता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और इस तरह की वीडियोस पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखे रहना। Thank you, bye bye.